Good day to all of you. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हर एक वीक के पहले दिन आप कुछ नया सीखते हैं और उसके नेक्स्ट क्लास में आप उसकी प्रैक्टिस करते हैं। इसलिए आज की क्लास में आप सभी पिछली क्लास का रिवीजन करेंगे। आइए अब पिछली कक्षा का रिवीजन करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि अपर केस और लोअर केस में क्या अंतर होता है? अपर केस में आप लाइन या पैराग्राफ के सभी लेटर को बड़े यानी कि कैपिटल लेटर में बदल सकते हैं या फिर लोअर केस से कैपिटल लेटर को स्मॉल में कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि कैपिटलाइज एवरी वर्ड से क्या होता है? कैपिटलाइज एवरी वर्ड से आप हर एक वर्ड के पहले लेटर को कैपिटल यानी बड़े लेटर में कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि टेबल क्या होती है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? टेबल रो और कॉलम को मिलाने से बनता है या आपकी मैथ की notebook की तरह दिखाई देता है, जिसके अंदर बहुत सारे बॉक्स होते हैं। टेबल का उपयोग बहुत से कार्यों के लिए करते हैं, जैसे कि लिस्ट बनाने के लिए, ऑफिस के कार्यों के लिए, रिपोर्ट कार्ड, कैलेंडर, स्टूडेंट के मार्क्स या उनके डिटेल इत्यादि बनाने के लिए। क्या आप बता सकते हैं कि मर्ज सेल से क्या होता है? मर्ज सेल का मतलब होता है मिलाना या एक करना। मर्ज सेल का उपयोग दो या उससे अधिक सेल को एक सेल में करने के लिए करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि स्प्लिट सेल से क्या होता है? स्प्लिट का मतलब होता है अलग करना या टुकड़ा करना। स्प्लिट सेल से आप एक सेल को एक से अधिक सेल में बदल सकते हैं या टुकड़ा कर सकते हैं। आप चाहें तो सेल को हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली अलग कर सकते हैं। अब आप सभी कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को ओपन करें। अगर राइटर की फाइल को ओपन करने में समस्या हो रही है तो दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से ओपन करें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कमांड के द्वारा हम राइटर के फाइल को कैसे ओपन करते हैं। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में विंडो बटन को ढूंढना होता है और उसे अपने लेफ्ट हैंड की एक फिंगर से दबा के रखना होगा। जैसे ही आप उसे विंडो दबा के रखेंगे उसके बाद आर के बटन को दबाएं, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको अगर ब्लैंक दिख रहा है तो ठीक है, अगर नहीं तो उसको बैक स्पेस से डिलीट करके जो भी लिखा हुआ है उसके अंदर आप एस राइटर को टाइप करें और फिर ओके के बटन पे क्लिक करें या एंटर बटन का प्रयोग करें, जिससे कि आपका राइटर का फाइल डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। अब आप सभी पांच रो और पांच कॉलम की एक टेबल बनाएं और उसमें एक स्टूडेंट का रिकॉर्ड को ऐड करें। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल के अंदर स्टूडेंट का रिकॉर्ड कैसे क्रिएट करते हैं। सबसे पहले हम सभी टेबल के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद इंसर्ट के ऑप्शन पे जाके टेबल पर क्लिक कर देंगे। अब हमें ध्यान देना है कि हमें कितने का टेबल चाहिए। जैसे कि हमें पाँच बाई पाँच का टेबल चाहिए तो पाँच कॉलम लेंगे यहाँ से ऐसे, फिर रो को पाँच करेंगे, उसके बाद ओके कर ओके के बटन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि अब यह पाँच बाई पाँच का टेबल क्रिएट हो जाएगा। हम स्टूडेंट का रिकॉर्ड टाइप करेंगे। सबसे पहले नेम टाइप करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट बॉक्स में जाने के लिए जैसे कि आप सभी जानते हैं राइट एरो की का उपयोग करेंगे, फिर यहाँ पे रोल नंबर टाइप करेंगे, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम टाइप करेंगे, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम टाइप करेंगे, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, सब्जेक्ट का नाम टाइप करेंगे। उसके बाद अब नीचे वाले बॉक्स में आएंगे। नीचे आने के लिए जैसे कि आप सभी जानते हैं एरो की की मदद से आ सकते हैं, पर अब आप अपने टचपैड या माउस के द्वारा अपने कर्सर को ऐसे लेकर आए और यहाँ पर क्लिक कर दें। उसके बाद अब चार स्टूडेंट के नाम टाइप करेंगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद रोल नंबर, फिर उसके सब्जेक्ट के जो मार्क्स हैं, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, अगले सब्जेक्ट का मार्क्स देंगे, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, फिर अब नीचे आने के लिए दूसरे बॉक्स में अपने पॉइंटर का उपयोग करेंगे। पॉइंटर को इधर लाने के लिए टचपैड या माउस का उपयोग करेंगे। उसके बाद दूसरे स्टूडेंट का रिकॉर्ड टाइप करेंगे, अगले बॉक्स में जाएंगे, रोल नंबर देंगे, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, अब सब्जेक्ट के मार्क्स देंगे।
फिर नीचे आने के लिए आप राइट एरो की का उपयोग कर सकते हैं या माउस या टचपैड के द्वारा आ सकते हैं। फिर आप अगले स्टूडेंट का नाम टाइप करेंगे। फिर अगले बॉक्स में आएंगे, रोल नंबर टाइप करेंगे, फिर सब्जेक्ट के मार्क्स टाइप करेंगे। अगले बॉक्स में आएंगे, सब्जेक्ट के मार्क्स टाइप करेंगे, फिर अगले बॉक्स में आएंगे, सब्जेक्ट के मार्क्स टाइप करेंगे, फिर नाम को टाइप करेंगे, फिर अगले बॉक्स में जाएंगे, रोल नंबर टाइप करेंगे, सब्जेक्ट के मार्क्स को टाइप करेंगे, फिर अगले बॉक्स में सब्जेक्ट के मार्क्स। इस तरह से आप टेबल को क्रिएट कर लेंगे। अब आप सभी सबसे पहली रो के ऊपर एक नई रो को इंसर्ट करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि रो के ऊपर एक नया रो कैसे इंसर्ट करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को सबसे पहले बॉक्स के अंदर लेकर आए यहाँ पे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर लेकर आए, फिर इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पे जाएं। क्योंकि हमें रो इंसर्ट करना है तो हम रो को क्लिक करेंगे या रो पर क्लिक करेंगे। अब हम देखेंगे कि हमें क्या चाहिए, रो के बाद में चाहिए या रो के पहले, और कितने रो चाहिए। मान लीजिए हमें एक चाहिए तो हम नंबर ऑफ रो एक रखेंगे और पोजीशन देखेंगे, बिफोर को सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे, जिससे कि ऊपर यहाँ पे एक और रो इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप रो को इंसर्ट कर सकते हैं। अब आप सभी इस पहली रो को मर्ज करके उसमें अपने स्कूल का नाम टाइप करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
अब आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि जो हमने रो को इंसर्ट किया है, उसे मर्ज कैसे करेंगे। इसके लिए आपका कर्सर उस पहले रो के अंदर होना चाहिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें और फिर सेलेक्ट पे जाएँ। उसके बाद अब इस ऑप्शन के अंदर से उस ऑप्शन को सेलेक्ट करें जिसे मर्ज करना है। जैसे कि हमें रो मर्ज करना है तो हम अपने पॉइंटर को रो पे लेकर आएँगे और क्लिक कर देंगे, जिससे कि यह रो सेलेक्ट हो जाएगा। अब हम फिर से जब सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर लेकर आएँगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर मर्ज से लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपका यह रो मर्ज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे कि हमें अपने स्कूल का नाम टाइप करना है, अगर आप चाहें तो अपने कर्सर को बीच में लेके आ सकते हैं, जिसके लिए आप कीबोर्ड के टैब बटन का उपयोग कर सकते हैं या स्पेस बार की के द्वारा बीच में लेके आ सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर उसके बाद आप सभी अपने स्कूल का नाम टाइप कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अपने अब आप सबसे बाद में या अब सबसे बाद वाले कॉलम को वर्टिकली दो भागों में बांटकर दिखाएँ और इस बॉक्स में टोटल नंबर और एक बॉक्स में आए हुए नंबर को टाइप करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। अब आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हम अपने सेल को या बॉक्स को स्प्लिट कैसे करेंगे। जैसे कि आप सभी को कॉलम को वर्टिकली दो भाग में बांटना है या रो को दो भागों में बांटना है, तो सबसे पहले आपका पॉइंटर उस रो या कॉलम के अंदर होना चाहिए, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। मान लीजिए इसे हमें अब दो भाग में डिवाइड करना है वर्टिकली। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद स्प्लिट सेल लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। उसके बाद हम स्प्लिट सेल नंबर देंगे कि हमें इसे कितने भाग में बांटना है, क्योंकि हमें एक भाग या दो भाग में डिवाइड करना है, दो भाग में डिवाइड करना है, इसलिए नंबर ऑफ सेल टू रखेंगे। क्योंकि वर्टिकली करना है तो हम वर्टिकली ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपका यह सेल दो भाग में डिवाइड हो जाएगा। तो इस तरह से आप स्प्लिट कर सकते हैं। अब चाहें तो इसके मार्क्स को ऐड कर सकते हैं, यानी कि टोटल कर सकते हैं। टोटल करने के लिए आप सभी इसे अपने मन में ही टोटल कर लें। काउंट करने के बाद उसे अगले बॉक्स में या अगले सेल के अंदर आप उसे टाइप कर दें जितने मार्क्स हैं। इस तरह से आप स्प्लिट सेल का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी राइटर की फाइल को एक नई जगह पर सेव करके दिखाएं। अब आप अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने उसके बाद टेबल मेनू के ऑप्शन जैसे कि टेबल इंसर्ट करना, मर्ज सेल करना, स्प्लिट सेल करना का अभ्यास किया।